तर आज जमकर हंगामा देखने को मिला विपक्ष लगातार मांग करता रहा कि उसे नीट पर चर्चा चाहिए लेकिन राज़नाज सिंग की तरफ से खा गया कि पहले धनलेबाद प्रसाव पर चर्चा होनी चाहिए सरकार हर विशे पर हर मुद्धे पर चर्चा का निकले तया तर विपक्ष की तरफ से लगाता नीट के मुद्ध पर चर्चा को रेकार हंगामा सदंक में किया क्या राहूल गाता रहमांग करते रहे कि पहले नीट पर चर्चा होनी चाहिए गंभीर विशे है और युवाओं के रुजगार से जुड़ा हुआ है वहीं रक्षा मंची तर विपक्ष के द्वारा उठा गया सबाल पर जबाद दिया गया उन्होंने कहा कि वो हर विशे पर चर्चा करनी करें त्यार है लेकिन पहले धानले बाद पर साओ पर चर्चा होनी चाहिए जिसके आधार पर करवाई चलती है और मानता हूं कि ये हेल्डी टेडिशन हमारे संसट की एक सब्से बड़ी ताकत है जब कभी भी राष्पती जी के विवाशन पर चर्चा होती है तो आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है क्योंकि अपने लंबे संसरी जीवन में जो मैंने द अपने सभी सम्मानिक विवक्ष के सबस्यों से भी आध्रय करना चाहता हूं आप जिस भी से पर चर्चा करना चाहते हैं आप चर्चा करें लेकिन एक बार राष्टपदी चे संबंदिक जो धन्यबाद प्रस्ताओ है उसको संसब में पारीद करने के बाद ही करें पार्लमेंट से देश को मेसिज जाता है और हम स्टूडन्स को मेसिज देना चाहते हैं कि जो नीट का इशू है वो पार्लमेंट के लिए ज़रूरी है इसलिए मेसिज देने के लिए हम चाहते थे कि एक दिन पार्लमेंट चर्चा करें मैं देखता हूँ करना जो हमारा श्पीकर होता है चाहे उस गड़ी पे कोई बैठा रहे उसके गरिमा को तार तार करना और हर बात पे वाक आउट करना यह दुर्भाग अम जोग इसलिए वाक आउट किया कि यह मामला बहुत गंभीर है नीट वाला और हम लोग पहले दिन में इसको उठाये थ भाशन पर धन्यबाद प्रस्ताओं से पहले इस पर बहस हो चर्चा हो लेकिन सरकार इस बात को मानने को तयार नहीं है और यह मामला इसलिए गंभीर है कि दो को नोजवानों के भविश का सवाल है और लगातार यह मसला कई दिलों से यह उठ रहा है लेकिन सरकार इसको टा वहीं अनराक ठाकर के तारप से कहा गया कि जनता ने प्रधान मंत्री मोदी को एक बरपर से चुना है एक बरपर से मौका दिया है समिदान माते पर लगाने से काम नहीं चलेगा बल्कि इसके मुल्यों पर आपको चल कर दिखाना होगा दोजार चुनाव नीती नियत निष्टा और निरिन्यों पर विश्वास का चुनाव है और जनता ने इस पर मोहर लगाई है फिर एक बार मोदी जी के नेतरतम में अंडिया की सरकार बनाई देश का ये चुनाव एतिहासिक जनादेश हमारे यह शश्वी परदान मंतरी शिरी निरंदर मोदी जी के पिछले दस वर्षों के सेवा सुसाशन और गरीब कल्यान के महा अनुष्ठान पर मोहर है देश को जुरूरती एक स्तिर और निरंतर सरकार की और देश ने एक स्तिर निरंतर और प्रभावी सरकार को फिर चुना है और मोदी जी को फिर देश का प्रधान मंतरी चुना है ये जनादेश विक्सित भारत के संकल्ब की सिद्धी के लिए है ये जनादेश मोदी जी के नेतरतम में तीसरे कारकाल में भारत को विश्व की तीसरी बड़ी अर्थ विवस्ता बनाने के लिए है ये जनादेश विवक्ष के भय, भ्रम और भर्ष्टाचारी राजनीती पर तमाचा है। हमने आई के लिए लड़ाई फर्म से नहीं है। मैं समझते हूँ ये बहुती जलर तरीके से होच है पासवर्ट